नमस्कार मैं हूँ ससी आया जर्खन की टॉप 25 पर्मोख खबर जनते हैं सहीद निर्मल महतों के दिखाई रास्ते पर चलकर जर्खन का विकास किया जा सकता है मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री अमासुरे ने कहा कि आज का दिन जर्खन वास्यों के लिए बहुत खास है जर्खन अलग राज अंदोलन में सहादत देने वाले बीर सहीद निर्मल महतों को उनकी जयनती पर हम याद कर रहे हैं सहीद निर्मल महतों के योगदान को कभी जर्खन भोल नहीं सकता है मुख्य मंत्री ने सुक्रवार को जमसेद पूर के उल्यान कदमा में इस्थित सहीद निर्मल महतों की परतिमा पर मल्यारपन कर सत्सत नमन किया मुख्य मंतरी न का कि सही निर्मल महतों के दिखाय रास्ते पर चल कर ही जार्खन को विकास के रास्ते पर आगे ले जाया जा सकता है जार्खन मौसम विभाग के अनुसार आने वाले अगले चार दिनों तक ज्यादा बदलाव नहीं होगा पारा के अभी और नीचे गिरने की संभावना नहीं है इस दोरा नियुंतन तपमान समानिय के करीब रहेगा और आम जन को ठंड से थोड़ी रहात मिलेगी मौसम पुरुवानवान के मुताविक अभी आसमान साप और मौसम सुस्क रहेगा बता दे गढ़वा, डाल्टन गण, चत्रा, कोडर्मा, गिरी, डी, देवगर और सायवगन, जीला में सुबा में धुन्त और कोहरा कायम रहेगा वहीं सुर्योदय के बाद वातावरण में छाई धुन्त छट जाएगी NPA वाले किसानों को भी किरिशीरीन माफी का लाब देने की तैयारी NPA खता धारक किसानों को फिलाल किरिशीरीन माफी योजना का लाब नहीं मिल पाएगा या जनकारी किरिशी मंतरी बादल ने सुक्रवार को दी उन्होंने का कि NPA खाताधारक किसानों का भी से उनके संग्यान में आया है लेकिन पहले चरण में 9 लाख माना खाताधारक किसानों तक आसानी से योजना का लाव पहुचाना सरकार की प्रत्मिकता है NPA खाताधारक किसानों को अगले चरण में रीन माफी योजना का लाव देने पर विचार किया जा रहा है हथियार के साथ नकसली कमांडर गिरफतार लातेहार S.P. प्रसांत अनन्द को मिली गुप्त सुचना के अधार पर पुलिस ने बालू माथ थाना छेत्रे के रजवार गाव में छापे मारी कर उगरवादी संगटन टीपीसी के कमांडर बीगन भुईया को गिरफतार कर लिया है बतादे गिरफतार अपरादी के पास से S.L.R. राइफल बरामत किया गया बरामत हाथियार पुलिस का रेगुलर राइफल है S.P. प्रसांत अनन्द ने सुक्रवार को बताया कि पुलिस को सुचना मिली थी कि उगरवादी बीगन भुईया बालुमा थाना छेत्र के रजवार इस्थित अपने पैत्रिक आवास में आया हुए है जार्खन में 15 जनवरी से चलेगा सिरी राम मंदिर निर्मान समधी अभियान ज़ार्खन के सिक्षा मंत्री जल्द लोटेंगे घर अपने हाथों से खाना खाया जार्खन के सिक्षा मंत्री जगनात महतो जल्द ही अपने घर लोटेंगे उमीद है कि तीन जन्वारी तक वह जार्खन लोट आएंगे बतादे चेनाई के MGM अस्पताल में 19 अक्टूबर से इलाज करा रहे हैं और अब उनकी सेहत में तेजी से सुधार हो रही है बतादे कि लंग्स टंस्प्लांट के बाद गुरू आदो फर पहली बार अपने हाथों से खाना खाया उनके बेटे अखलेस महतों ने बताया कि बेट पर बैटे बैटे उन्होंने भोजन किया किसानों की पहचान मीटाने की कोशिस कर रही केंद्र सरकार हिमंत्सुरेन मुख्यमंत्री जामों के पुर्व अध्यक्ष निर्मल महतों की सतरवी जयानती पर उन्हें सरदांजली अरपीत करने के बाद पत्रकारों से बाचित कर रहे थे मुख्यमंत्री ने काया कि केंद्र किसानों की पाचान मीटाने की कोशिस कर रहा है ठॉंड से अनदाता मर रहे हैं पर परदान मंत्री उनकी समस्याओं के समधान के लिए तयार नहीं है लोन बित्रन के लिए पुर्वी सिम्भूम को प्रथम पुरुसकार किसान क्रेडिट कार संत्रिप्त अभियान के तहद पूरे जारखन राज में लोन वित्रन के छेत्र में सर्वस्वेष्ट परदसन करने के लिए नवार्ड के पुर्वी सीमभूम वह सराय के लाग विकास प्रवंधक सिधार्थ संकर को मुख मंत्री हमान सुरे ने पुरुसक प्राप्त किया जारखन में 169 संक्रमितों के पुष्टी हुई है जो राची से एक आसी पूर्वी सीमभूम एक अइस धनबाद अठारा बोकारो सोला मिले है जारखन में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाग तेरा या नोसो चोवान है जबकि एक लाग एक लाग एक आसी के म्रित्य हो गई भारत में 223 59 केस मिले है भारत में कुल एक ट्प केस 2,08,274 है वहीं जारकन में कुल एक ट्प केस 3-5,87 है पुष्ट अस्करों के खिलाफ लगातार अभियान चलाती रही है इसी करा में सुक्रवार सुभा पलामो जी लेख कि पूलिस को पसु तसकरों के खिलाप अब तक की सबसे बड़ी सफलता मिली है। पूलिस ने 16 कंटेनर, 3 पिक अप और 2 बेलेरों के साथ पसु तसकरों के सरगना को भी गिरवतार करने में सफलता हासिल की है। बता दे 99 से 500 से अधिक संख्या में गोवन से पसु बरामत किये गए है। राजे पल ने अटल बिहारी के जहनती पर सरधा सुमन अरपित किया। राजे पल द्रोपती मुर्मो ने सुक्रवर को राजभवन के दरबार होल में पुर्व परधान मंतिरी भारत रत्न अटल बिहारी वाजपे की जहनती के अशर पर उनके चित्र पर मल्यारपन कर सरधा सुमन अरपित किया। राजे पल ने राजे के समस्त नागरिकों को किसमस की हार्दिक बधाई वसुब कमनाय भी दी। जहर्खन के सहरी छेत्र में पानी दोगना महंगा होगा है। जहकरी का जहासा देकर नवालिक को दिली ले जा रही मानो तसकर गिरफतार। राची रेलवेप पुलिस की सक्रेता से मानो तसकरी की सिकार होने से एक नवालिक एवं एक महिला बालबाल बच गई। बतादे इतना ही नहीं पुलिस ने महिला मानो तसकर सुनीता उराइन को भी गिरफतार कर लिया है। महिला मानो तसकर ने जनकारी दी की वह उने दिली ले जा रही थी। खोठा भासा को आठवी अनुसुची में सामिल करने की मांग। पुलिस ने इस वर्षी स्कूल छोड़ दिया है या आठवी पास बचों के कूल संख्या का करीब 19% है। इसके भी भीन कारण हो सकते हैं लेकिन इसे राज में मैट्रिक और इंटर में परिशार्थियों की संख्या नहीं बढ़ रही है। या अभी भाग के लिए चिंता जनक है बतादे माधमिक अक्षाओं में ड्रॉप आउट कॉम करने का परियास किया जा रहा है। लेकिन इसका असर होता नहीं दिख रहा है। बतादे 30 नॉवंबर से जार्खन पुलिस के अभियार्थी धाना पर बैटे हैं वहीं 10 दिखंबर से 5 अभियार्थी भूख हर्ताल पर हैं इस देवरान सरकार ने उनकी सुद नहीं ली। पंचायत चुनाओ पर सरकार सोच समझ कर लेगी फैसला हमन सुरेन। मुख्य मंत्री हमन सुरेन ने सुक्रवार को बोकारो एयरपोर्ट में कहा कि पंचायत चुनाओ के समझ में राज सरकार सोच समझ कर कोई निर्न लेगी जो भी निर्न लिया जाएगा राज यहीत में लिया जाएगा। बतादेवा बोकारो दोरे पर थे सीएम सिरी सुरेन ने कहा कि राज यही नहीं पूरे 20 सुवक के लिए बर्ष 2020 चुनाथी पुन रहा है। सरकार ने सभी चुनाथियों का सामना करते हुए आम जन जीवन को समान करने का प्रयास किया है। एक भी वादा नहीं हुआ पूरा युवाओ को नहीं मिला रोजगार रखबरदास। धन्यवाद यदि आप चैनल पनाए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बहुल का बेले के अंदा वाई साथ वीडियो को एक लाइक का अपने दोसों साथ सेयर करना ना भूले। साथी साथ आप हमें कोमेंट बक्स में अपना फिड़बैक अवस्य दे थाइंक यूू।